जी, जैसे हम वास्तु के ऊपर चर्चा कर रहे हैं तो वास्तु घर की, मंदिर की और बिजनेस की अलग-अलग होती है या बिल्कुल एक जैसे?
जी बिल्कुल अलग-अलग होती है। घर में चाहिए शांति, तो घर को शांति के अनुसार वास्तु को बनाना पड़ेगा। व्यापार में चाहिए अग्नि, मतलब पावर। अगर व्यापार में पावर नहीं होगी तो निश्चित रूप से व्यापार चलेगा नहीं। और धार्मिक स्थलों पर जो भूमि की ऊर्जा चाहिए रहती है वह सुख शांति वाली और अच्छे विचारों को प्रदान करने वाली। इसलिए तीनों वास्तु के नियम अलग-अलग होते हैं और उनके अलग-अलग गुण धर्म होते हैं।
सर, जैसे बिजनेस हमारी बहुत अच्छी चल रही है, सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा है, पैसे भी बहुत आ रहे हैं, लेकिन वो पैसे टिक नहीं रहे, तो पैसे का ना टिकना वास्तु से क्या इसका कनेक्शन होगा?
अगर आपके व्यापार की ढलान नैऋत्य कोण में है या नैऋत्य कोण में कोई गड्ढा है या नैऋत्य कोण में किसी भी प्रकार से आपने उसको नेगेटिव एलिमेंट आ चुका है या नैऋत्य कोण में आपके ओवरहेड टैंक है, तो निश्चित रूप से आपके उस व्यापार में पैसा नहीं रुकेगा। नैऋत्य कोण साउथ वेस्ट जोन को बोलते हैं, जो कि स्थिरता का कारक होता है। अगर हमारे व्यापार में पैसों की स्थिरता चाहिए या किसी भी प्रकार से जो चीज़ हमारे पास आ रही है अच्छी चीज़ों की स्थिरता चाहिए, तो हमको साउथ वेस्ट जोन अर्थात नैऋत्य कोण को बैलेंस करना पड़ेगा। नैऋत्य कोण को आप जैसे ही बैलेंस करेंगे तो निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी।
अब जैसे हम पैसे के ऊपर चर्चा कर रहे हैं तो बिजनेस में हमें प्रॉफिट भी बहुत ज़्यादा होता है, लॉस भी बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जिन्हें लॉस ही लॉस हो रहा है और पैसे उनके डूबते जा रहे हैं, बट उनको वो पैसे वापस नहीं मिलते। तो वो पैसे जो वापस नहीं मिलते हैं, इसको वास्तु में कैसे सही किया जा सकता है?
देखिए क्या होता है कि इसके लिए आग्नेय कोण साउथ ईस्ट डायरेक्शंस होती है, वह रिस्पॉन्सिबल होती है। अगर आग्नेय कोण में आपके गड्ढा है, आग्नेय कोण में आपके ओवरहेड टैंक है, आग्नेय कोण में आपके अंडरग्राउंड टैंक है, तो आपका निश्चित रूप से आपका मार्केट में रुपया डूबेगा। और जो रुपये डूबने की दूसरी स्थिति होती है वह होती है ईशान कोण। अगर आपकी फैक्ट्री या व्यापार में ईशान कोण में लेटबात है, ईशान कोण में आपके किसी भी प्रकार से भारी सामान रखा हुआ है या ईशान कोण में आपकी कोई मशीनरी लगी हुई है, तो निश्चित रूप से आपका पैसा डूबेगा। आप यह दो दो कोणों को बैलेंस करें, ईशान कोण और अग्नि कोण। अगर यह दो कोणों को आप जैसे ही बैलेंस करते हैं तो निश्चित रूप से आपका डूबा हुआ पैसा भी वापस प्राप्त होगा।